हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? वीडियो सीरीज एक टॉपिक में एक वीडियो, मतलब एक वीडियो में एक टॉपिक क्या होगा? 24 नंबर औसत यानी Average. Average वो भी नंबर सिस्टम पर आधारित, ध्यान से देखना। टाइप होगा कि प्रथम पाँच सम संख्याओं का औसत बताओ, प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत बताइए, प्रथम पंद्रह प्राकृतिक संख्याओं का औसत बताइए। ऐसे टाइप के सवाल जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम को बिल्कुल टच करते हैं, इनको कैसे करते हैं आइए देखते हैं। अगले सिर्फ पाँच से सात मिनट देखना, बस सारा बात आपका क्लियर हो जाएगा। वैसे तो औसत बराबर होता है कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। कह रहा प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याओं का योग औसत बताओ, तो बच्चा पहले फिर तुम लिखोगे प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याएँ, प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याएँ, पहले इनको लिखोगे, वो क्या होंगी, वन टू थ्री फोर व फाइव। ये क्या है, फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर है। कह रहा था कि इनका औसत ज्ञात कीजिए, तो बच्चा क्या करोगे, यहाँ पर लिखोगे क्या, औसत बराबर कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। लिख लेना, कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। कुल पदों का योग मतलब ये जुड़ेगा पूरा पूरा, एक दो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, और कुल संख्या कितना है, ये पाँच है, भाग कर लो, पाँच तीन पंद्रह, फाइनल में तीन आंसर आ गया। कोई डाउट ना किसी को? प्रथम पाँच प्राकृतिक संख्याओं का औसत कितना आ गया, तीन। अगला सवाल है बच्चा कह रहा है कि प्रथम सात प्राकृतिक संख्याओं का औसत कर लोगे। प्राकृतिक संख्या मैं पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी तुम्हें, नहीं जानते हो तो बताना, मैं बता दूँगा। ऐसी संख्या जिन्हें गिन सकते हैं, काउंटिंग नंबर कह सकते हो आप इनको, ये नेचुरल नंबर होती हैं। थोड़ा अलग टाइप का मैं देखता हूँ। प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत बोल रहा है, कैसे करेंगे आओ देखते हैं। पहले तो ये जान लो कि आप प्रथम पांच सम संख्या है क्या। सम संख्या को बच्चा इवन नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इवन नंबर। आप लिखो प्रथम पांच सम संख्याएं क्या क्या है, देखो प्रथम पांच सम संख्याएं। सम संख्या कहाँ शुरू होती है, क्या जीरो सम संख्या है? कहते हैं ना जिस संख्या के लास्ट में जीरो हो, दो हो, चार, छः, आठ हो, वो सम संख्या कहलाती है। तो जीरो भी क्या है, एक प्रकार से सम संख्या है। बट जीरो को इसमें शामिल भी कर लेंगे तो कोनो मतलब नहीं होगा, क्योंकि उनको जोड़ना है सबको, जीरो को जोड़ने पे किसी भी संख्या में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप ऐसे लिख सकते हैं क्या कि प्रथम पांच सम संख्याएं लिख लो, लिख के फटाफट उनको जोड़ के हल कर लो, खत्म, है ना। कर लोगे ना इस तरीके से? मुझे बताना, कोई डाउट है तो मुझे बताना। जीरो दो चार छः आठ, यही तो होगा। तो प्रथम पांच सम संख्या बोल रहा है, चलो लिख लेते हैं, जीरो दो चार छः आठ, पांच हो गई। औसत बराबर क्या होगा, कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या जोड़ लो। चार दो छः छः बारह आठ बीस, कितना है? पाँच है ना ये? कर लो भाई साहब, चार चार आंसर आया। मुझे कमेंट करके बताना, क्या इसमें कोई डाउट है? प्रथम पाँच सम संख्या कुछ लोग कहते हैं ज़ीरो से नहीं, दो से शुरू होगा। भैया ज़ीरो से शुरू होता है, ज़ीरो से, ठीक है? मुझे बताना, अगर कोई डाउट है तो मैं बताऊँगा उसको सफ़ाई एक्सप्लेन करके। प्रथम तेरह even number, first thirteen even number का Average बताओ। बता लोगे? चले आगे। इसी तरीके से विषम संख्या वाला बच्चा, विषम संख्या वाला भी कर लोगे ना ऐसे? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? कह रहा कि प्रथम पाँच विषम संख्याओं का औसत या प्रथम तेरह विषम संख्याओं का औसत, क्या लिखोगे? लिखो। प्रथम पाँच विषम संख्याएँ, पहले तो निकालोगे फिर तो Average निकालोगे ना। तो one three five seven nine, ये क्या है? फ़र्स्ट फाइव विषम नंबर है। इनका Average निकालोगे बच्चा, कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या तो इनको ऐसे जोड़ भी लोगे अगर आपकी इच्छा है। पाँच है संख्या में तो पाँच लिख दिया। तीन एक चार पाँच नौ सात सोलह चार बीस पाँच पच्चीस बटा पाँच, बराबर कितना आ गया? फाइव। फाइव क्या है आंसर है? किसका? प्रथम पाँच विषम संख्याओं का औसत, ऑड नंबर का Average, first five odd number का Average, ठीक है। ऐसे कैंडिडेट जो सीरियस हैं ganit को लेकर के, उनके लिए बैच का ऑफ़र बढ़ा दिया गया अट्ठाईस तक। कब तक बच्चा? ये अट्ठाईस तक बढ़ा दिया गया है। अगर आप सीरियस हैं तो ये बैच जरूर ज्वाइन कर लें, जिससे आप आराम से घर बैठे सीख पाएँ। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए गए जो नंबर चल रहे हैं उस पर संपर्क करिए। अगला कह रहा है कि प्रथम उनतीस विषम संख्या, प्रथम ग्यारह भाज्य संख्या, कंपोजिट नंबर का Average. और देखो, प्रथम ग्यारह भाज्य संख्या लिखो, प्रथम ग्यारह भाज्य संख्या क्या क्या होगी? भाज्य भाज्य सभी जानते हो। हम्म। सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या होगी? फोर। लिखते चले चलो, फाइव तो होगा नहीं, सिक्स सेवन होगा नहीं होगा ना, फिर एट, फिर नाइन, टेन, कितना हो गया? पाँच हो गया, ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन। देखो और आगे भी है क्या? ये हल भी है शायद, नहीं हल है। प्रथम ग्यारह भाज्य बोल रहा है तो यहाँ पर भाई साहब पंद्रह भी तो भाज्य है।
गिनो तीन तीन छः चार दस, ग्यारह, बारह, तेरह, ठीक है? इनका औसत निकालना है, टोटल कितने हैं? प्रथम ग्यारह हैं। एक, दो, तीन, यार छः हो गया ये। आ, तीन, नौ, दस, ग्यारह, बारह। ज़्यादा हो रहा है आप देखो, केवल बीस तक रहेगा बस। अब औसत बराबर लिखोगे, इनको सबको जोड़ लो, जितना आएगा उसको ग्यारह से भाग कर देना, बस खत्म। समझ में आया? ऐसे ही करते हैं इस तरीके के सवाल में। किसी को कोई डाउट है, कोई भ्रम है तो मुझे बताओ। नहीं ना? बढ़िया, मस्त, ज़बरदस्त चल रहा है सब। चलो, बिंदास। और ये आपका है प्रथम उनतीस विषम संख्याओं का औसत, ये भी मैं आपको बताया था। तो वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट में। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करो, आपकी जिम्मेदारी भैया, ठीक है? तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you.